तो welcome friends, दोस्तों जिस प्रकार आप सभी को इंतजार था यूपीएससी के नोटिफिकेशन का सिविल सर्विस, तो आ चुका है फाइनली। देखिए, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन यानी कि संघ लोक सेवा आयोग के द्वारा IAS IPS के अलावा जितने भी 24 पोस्टें होती हैं, ठीक ना, सिविल सर्विस में, उन सभी के लिए नोटिफिकेशन आ चुका है। आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, सारा कुछ जानेंगे डिटेल में। और एक चीज़ यहाँ पे है IFS यानी कि इंडियन फॉरेस्ट सर्विस, फॉरेन नहीं, फॉरेन मतलब होता है एक, IFS मतलब होता है भारतीय विदेश सेवा, इंडियन फॉरेन सर्विस, और एक होता है इंडियन फॉरेस्ट सर्विस, भारतीय वन सेवा, ठीक। तो IFS और IAS यानी कि यूपीएससी सिविल सर्विस में दोनों आते हैं, ठीक। तो इन सभी के लिए पोस्टें आ चुकी हैं, आइए जानते हैं डिटेल में। तो देखिए, सबसे पहले आता है हमारा डेट, तो हम डेट जान लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट के बारे में। तो हमारा देखिए पहला डेट क्या आता है इंपॉर्टेंट में, आपकी फॉर्म भरने की डेट। तो फॉर्म भरने की तिथि आपकी 4 मार्च से शुरू हो जाएगी। कब? 4 मार्च। और लास्ट कब रहेगी? आप फॉर्म यहाँ पे 24 मार्च शाम के 6 बजे तक भर पाएंगे, 24 मार्च शाम के 6 बजे तक। अब देखिए यहाँ पे last date, अगर आप एग्जाम की बात करें फी की, तो आप 24 मार्च को ही last date होगा फी पेमेंट का। तो फी पेमेंट आप फॉर्म भरने के साथ ही कर लें। देखिए प्री एग्जाम जो आपका प्रीलिम्स होगा, प्राथमिक परीक्षा, ठीक ना, वह कब होगा? 27 तारीख छठा महीना 2021, 27 तारीख को छठे महीने में होगा, जी हाँ। उसके बाद एडमिट कार्ड आपको एग्जाम से एक सप्ताह पहले, 1 वीक पहले आपको अवेलेबल कर दिया जाएगा। ये चीज़ हो गई। अब देखते हैं हम नेक्स्ट यहाँ पे, तो हमारा क्या आता है, आता है हमारा एग्जाम फी। तो एग्जाम फी बहुत ही कम होता है यूपीएससी का, मुझे यही काफ़ी अच्छा लगता है। देखिए एप्लीकेशन फ़ी इन्होंने क्या रखा है, आवेदन शुल्क जनरल और ओबीसी उम्मीदवारों को एक सौ रुपये, केवल जनरल और ओबीसी उम्मीदवारों को, वो भी केवल पुरुष, पुरुष में केवल जनरल और ओबीसी उम्मीदवार एक सौ रुपये देंगे। एसटी एससी पीएच या किसी भी कैटेगरी महिला के फॉर्म भर देंगे तो उनको कोई भी शुल्क नहीं देना पड़ेगा, एग्जाम फी जीरो रुपये रहेगा उनके लिए। केवल पुरुष उम्मीदवार जो जनरल और ओबीसी में आते हैं उन्हें ही केवल सौ रुपये फी देने पड़ेंगे, ठीक। उसके बाद हम देख लेते हैं, तो हमारा आता है यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, यानी कि योग्यता। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं योग्यता में IAS के लिए। IAS हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पे 24 सेवाएं जितने भी हैं, IAS, IPS, IFS, ICS जितने हैं ना, सारा का सारा 24 सेवाओं के लिए क्या योग्यता है। देखिए क्या योग्यता है, इसमें है बैचलर डिग्री, यानी कि आप ग्रेजुएशन किए हैं, चाहे किसी भी स्ट्रीम से, किसी भी सब्जेक्ट से, आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस, बीए किए हैं, बीकॉम किए हैं या फिर बीएससी किए हैं, कुछ भी किए हैं किसी भी सब्जेक्ट को लेकर, ठीक ना, चाहे आप क्यों अपना रीजनल लैंग्वेज ही लेकर क्यों ना किए हों, लेकिन ग्रेजुएशन किए हैं तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक, अप्लाई कर सकते हैं IAS के लिए। अब देखिए जो IFS है इसका होता है भारतीय वन सेवा यानी कि इंडियन फॉरेस्ट सर्विस, ठीक। तो इसके लिए कुछ विशेष डिग्री होती है। बैचलर डिग्री तो आप किए हैं, लेकिन बैचलर डिग्री में अगर आप इन में ही किए हैं तो देखिए कौन कौन से हैं आपका सब्जेक्ट, एनिमल इसमें, ठीक, एनिमल हस्बेंड्री में, उसके बाद आता है आपका वेटरनरी में, उसके बाद आता है आपका यहाँ पे veterinary science, botany, chemistry, zoology, mathematics, और है यहाँ पे हमारे फिजिक्स, स्टैटिक्स जिसे आप सांख्यिकी कहते हैं, एंड जूलॉजी, उसके बाद एग्रीकल्चर और इक्विवेलेंट। इतने अगर आप इन सब्जेक्टों में किए हैं, ठीक ना, तभी आप यहाँ पे Ifs जो होता है भारतीय वन सेवा के लिए अप्लाई कर पाएंगे। अगर आप पॉलिटिकल साइंस या हिस्ट्री किए हैं तो अब यहाँ पे आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। केवल इन्हीं जो मैंने अभी बताया कितने इन्हीं सब्जेक्टों में अगर आप किए हैं तभी आप यहाँ पे Ifs के लिए कर पाएंगे। ये चीज़ हो गई। उसके बाद हम देखते हैं एज। सबसे बड़ी चीज़ होती है एज, कि आपकी उम्र सीमा क्या रखी गई है। तो आपको जैसा कि मालूम ही होता है उम्र सीमा यहाँ पे लिमिट होती है, तो कम से कम आपकी उम्र 21 साल होनी ही चाहिए। 21 साल नहीं होंगे तो आप एक ज़िले के एसडीएम के रूप में कैसे जाएंगे, ठीक ना। तो इतनी उम्र सही है, 21 साल कम से कम मिनिमम। और मैक्सिमम यानी कि अधिकतम उम्र सीमा कितनी होनी चाहिए, 32 ईयर, 32 साल। लेकिन अगर आप एस टी एस सी हैं और ओबीसी हैं तो आपको आयु में छूट दी जाएगी। ओबीसी को जनरली 3 साल की छूट मिलती है और एस टी एस सी वालों को 5 साल की। और जो पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हैं यानी कि जो फिजिकल रूप से हैंडीकैप कैंडिडेट हैं, विकलांग कैंडिडेट, उनको 10 साल की मिलती है, ठीक। ये चीज़ हो गई। और अब देख लेते हैं हम इस और एज रिलैक्सेशन के लिए आपको नोटिफिकेशन देखना पड़ेगा और वह मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारा कुछ दे दूंगा लिंक। देखिए वैकेंसी देखते हैं, वैकेंसी डिटेल टोटल कितने पोस्टें हैं, 822 पोस्टें, जिसमें से एडमिनिस्ट्रेशन के लिए कितने पोस्ट हैं, इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन सर्विस यानी भारतीय प्रशासनिक सेवा के लिए 712 पोस्ट है, जिसे हम IAS, IPS, IFS और जितने भी होता है सभी कारखानों के लिए 24 सेवाएं आती हैं इसी में, ठीक। इसके लिए आए हैं 712 पोस्टें। और इंडियन फॉरेस्ट सर्विस यानी भारतीय वन सेवा जो है इसके लिए कितने पोस्टें हैं, 110 पोस्टें, 110, जी हाँ समझ गए। और यह ए ग्रेड की जॉब मानी जाती है, भारत की सबसे बड़ा नौकरी माना जाता है IAS, Indian administrative service, भारतीय प्रशासनिक सेवा। इसके सामने सभी सेवाएं फीकी पड़ जाती है, ऐसा माना जाता है, ठीक ना, माना क्या जाता है, रियलिटी है। देखिए इन 24 सेवाओं के नाम आप देख सकते हैं, Indian administrative service, Indian foreign service, Indian police service, Indian P and T accounts and finance service grade A, ठीक है ना, Indian audit and account service group A, इस प्रकार की कुल 24 सेवाएं हैं। अगर आप इसका फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं, ठीक, अगर आप सिविल सर्विस में फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, वहाँ से जाइए, आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड करिए। एक सौ इकसठ पेज का नोटिफिकेशन है, इसे आप अच्छे से रीड कीजिए बैठ के दो घंटे, और तब जाके आप अप्लाई कीजिए, ठीक। और यहाँ पे जो आयु की गणना की जाएगी ना इक्कीस साल, ये मैं बता दूं आपकी एक अगस्त के अनुसार आयु की गणना की जाएगी। एक अगस्त 2021 में अगर आपकी उम्र हो जाती है 21 साल की, तब आप यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। Thank you. And uh, मैं और एक चीज़ बताना चाहूँगा कि जो फाइनल ईयर कैंडिडेट होते हैं, अगर आप ग्रेजुएशन फाइनल ईयर कैंडिडेट हैं, सिक्स सेमेस्टर का एग्जाम दे चुके हैं लेकिन आपका रिजल्ट नहीं आया है, तब भी आप यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन आपका मार्कशीट अगस्त तक आ जाना चाहिए, ठीक, अगस्त तक आपका मार्कशीट अगर आ जाता है तब आप यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे, ठीक ना। तो डिटेल में जानकारी के लिए आपको मैं नोटिफिकेशन का लिंक दे रहा हूँ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, ठीक, उसे आप डाउनलोड कीजिए और आराम से पढ़िए। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, और जितने भी दोस्त हैं उन सभी को प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा और पढ़िए और अपने हक के लिए लड़िए। धन्यवाद, फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ।